अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. काफ़ी टाइम हो गया है, धूप बहुत होने लगी है, फिर भी थोड़ा सा काम था जो ज़रूरी था। मैं काफ़ी दिन से सोच रही थी करने के लिए, लेकिन नहीं कर पा रही थी। तो आज वो काम करते हैं। कुछ सीड्स हैं जो collect करने हैं। जाड़े में बरसात का काम कीजिए, बरसात में तैयारी कीजिए गर्मी की। तो इस तरह से जब आपको गार्डन चलाना है तो हर वक्त तैयारी में ही रहना पड़ता है। कभी फ्रूट का मौसम होता है, कभी फूलों का मौसम होता है। सर्दियाँ वाले हटाने पड़ते हैं, गर्मी वाले लगाने पड़ते हैं और बरसात होती है तो काफ़ी सारी कटिंग्स रेडी करनी पड़ती हैं और इन सीड्स को भी रखना पड़ता है जो हमें विंटर में ग्रो करने हैं। तभी तो आपके प्लांट्स भरे भरे दिखेंगे, नहीं इस तरह से खाली होते रहेंगे। अब इस बॉटल में से ये हार्वेस्ट करते हैं, कुछ और ग्रो करते हैं जो गर्मियों में फ्लावरिंग करेगा। आइए हम चलते हैं वॉल फ्लावर प्लांट के पास, जिसको मैंने इस कंटेनर में ग्रो किया था दो या ढाई महीने पहले फेब में, क्योंकि ये विंटर फ्लावर प्लांट है तो तब फ्लावरिंग कर रहा था। मैं चाहती तो इसकी फ्लावरिंग अभी तक बनाए रखती, लेकिन मुझे सीड्स चाहिए थे। सीड्स के लिए मैंने इतना लेट विंटर्स में ले भी लिया था, लेकिन फिर भी इसने काफ़ी ब्लूमिंग की है और अब इस पर सीड्स आ रहे हैं। तो मैंने ये तीन प्लांट्स विंटर में ख़रीदे थे, बिगोनिया, साल्विया और वॉलफ्लावर। chairy chaiarenthus भी इसको कहते हैं, Brassicaceae फैमिली से बिलोंग करता है। यह मैंने प्रून करके पहले से डाले हुए थे, लेकिन साइड में रख दिए थे, तो ये भी सूख कर ब्राउन हो गए हैं। लेकिन कुछ सीड्स मैंने छोड़ रखे थे प्लांट पर ही। कुछ जब इस पर ग्रीन कलर की फलियां बन रही थी तो मैंने प्रून कर दी थी। प्रून करने के बाद यहीं साइड में रख दी थी, तो वो भी अब जो है ब्राउन हो गई है। और जो ब्राउन प्लांट पर ही हुई है उस पर सीड्स ज़्यादा अच्छे हैं, तो मैं सूखने का वेट कर रही थी। अब ये सूख चुकी हैं तो इसको हम तोड़ लेते हैं। धूप बहुत तेज़ है तो यहाँ सीड्स नहीं निकालेंगे, निकालेंगे भी तो यहीं गिर जाएंगे। इसकी वजह से शेड में चलकर बैठते हैं, वहाँ आराम से निकालते हैं। तो ये सारी फलियों को हम चुन लेते हैं, फिर चलेंगे शेड में। वैसे तो वॉल फ्लावर को आप हमेशा चला सकते हैं, अगर केयर करके रखते हैं। नमी चाहिए होती है, थोड़ा सा ठंडा मौसम चाहिए होता है। गर्मी में फ्लावरिंग नहीं करता है, लेकिन अब हमने इसको काट दिया है तो जो प्लांट की जड़ नीचे बची हुई है उस पर फिर से, जैसे क्रिसेंथेमम को हम सेव करते हैं, जड़ें छोड़ देते हैं, उस पर नीचे से ग्रोथ आ जाती है, उसी तरह वॉल फ्लावर में भी होता है। तो चलिए हम अब आपको सीड्स collect करके दिखाते हैं। इसको सेव कर लेंगे और हम अब इसको अक्टूबर तक फिर से ग्रो करेंगे। वॉल फ्लावर मल्टीप्लाई करने के लिए आपको सीड्स चाहिए, तो हमें मिल चुके हैं। और जब प्लांट्स ग्रो हो जाएंगे तब आप विंटर सीज़न में कटिंग भी ग्रो कर सकते हैं।
ये देखिए फली में कुछ इस तरह से सीड्स जमे होते हैं। एक ही फली में काफ़ी सारे सीड्स हैं, मेच्योर सीड्स हैं, लेकिन वज़न में काफ़ी हल्के हैं, चपटे हैं। इसमें ये देखिए काफ़ी सूखे ड्राई बीज हैं और इसको आप Store करके रखिए किसी भी कैरी बैग में, एयर टाइट कंटेनर में। और इस पर आप राख का यूज़ कर सकते हैं, थोड़ी सी राख इन सीड्स में मिलाकर रख सकते हैं। इस तरह से Store कर लीजिए, फंगस नहीं आना चाहिए और नमी नहीं आना चाहिए। तो मैंने तो इसी कागज़ में पुड़िया बनाकर रख देना है। फली को भी हमने इसी में रख दिया है ताकि मुझे पहचान हो जाए कि ये वॉलफ्लावर के सीड्स हैं और जो फली के अंदर है वो सेव रहेंगे। ऐसे तो ये उड़ सकते हैं, गिर सकते हैं। तो सीड्स तो हमने collect कर लिए हैं और ग्रो भी करेंगे। तब तक के लिए आप एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अच्छे अच्छे से कमेंट कीजिए। फिर मिलते हैं अच्छे से एक वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।